स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे Electric power और Electric Energy के बारे में। तो चलिए शुरुआत करते हैं Electric power से। Work done per second when current flows through an electrical circuit is called electric power. तो ये एक थोड़ी स्टैंडर्ड डेफिनेशन है, आप इसको शॉर्ट फॉर्म में यहाँ से भी लिख सकते हैं कि rate of, rate of work done, rate of work done is called power. Rate of work done is called power. ये बिल्कुल एक शॉर्ट फॉर्म में आपको याद रखने के लिए बताई गई है। आप स्टैंडर्ड डेफिनेशन देख पा रहे होंगे, स्क्रीन पे ये लिखी हुई है, स्टैंडर्ड डेफिनेशन है। तो Electric power का फॉर्मूला हो जाएगा W upon T. W means work done और टी मीन्स टाइम। तो जो टाइम होगा यहाँ पर वही सेकंड में होगा, और वर्क डन का यूनिट तो आपको पता ही है, जूल होता है। तो पावर का फॉर्मूला हो गया P is equal to W upon T। तो मैं इस P को लिख सकता हूँ V into Q upon T। हमने पढ़ा है ना, पिछले टॉपिक में भी पढ़ा है और हमने पोटेंशियल डिफरेंस में भी पढ़ा था V is equal to W upon Q होता है। तो W की जगह हमने क्या पुट कर दिया, VQ। तो ये हो गया आपके पास P is equal to V into I। Q upon T होता है I, rate of flow of charge, Q upon T। तो यहाँ से हमने ये दोनों फार्मूले पुट किए तो हमारे पास P का फार्मूला गया V into I। तो ये एक फार्मूला है, इसको इक्वेशन नंबर फर्स्ट दे देते हैं। ये आपको फार्मूला याद रखना है। ये फार्मूला तब यूज़ किया जाएगा जब आपको Electric power की वैल्यू फाइंड करनी हो और आपको पोटेंशियल डिफरेंस और इलेक्ट्रिक करंट गिवन हो। अब जो V है उसकी जगह मैं I R भी पुट कर सकता हूँ by Ohm's law. Ohm's law में हमने देखा था, ओम्स लॉ में क्या था कि V is equal to I R। तो यहाँ पर हमारे पास ये फॉर्मूला बन गया है P is equal to I square R। तो ये एक दूसरा फॉर्मूला है। ये Electric power की वैल्यू फाइंड करने का फॉर्मूला कब यूज़ किया जाएगा, जब आपके पास इलेक्ट्रिक करंट और रेजिस्टेंस गिवन हो। तो ये दोनों फॉर्मूला आपको याद रखना है, P is equal to V I और P is equal to I square R। अब हम बात करते हैं यूनिट की, कि आखिर इसका यूनिट क्या होगा। Electric power का यूनिट की बात करते हैं तो यूनिट, ऐसा यूनिट, ऐसा unit of power तो हमने जैसे फार्मूला देखा है P is equal to W upon T, तो W का यूनिट होता है जूल और टाइम का यूनिट होता है सेकंड। तो joule per second, joule per second ये इसका यूनिट हो गया है। आप इसको वॉट से भी शो कर सकते हैं, watt, joule per second is called watt. तो ये ऐसा यूनिट हो गई। आप जूल पर सेकेंड भी लिख सकते हैं, आप वॉट भी लिख सकते हैं। अब हम थोड़ी स्टैंडर्ड यूनिट्स भी देख लेते हैं। One kilo watt is equal to thousand watt, इसको हम लिख सकते हैं ten to the power three watt से। वन मेगा वाट तो वो होता है ten to the power six watt. One horse power, one H P, ये आपके पास इंपॉर्टेंट है, ये वन मार्क्स में एम सी क्यू में पूछा जाता है। ये याद रखिएगा कि one horse power is equal to seven hundred forty six watt. One horse power में सेवन हंड्रेड फोर्टी सिक्स वाट्स होते हैं, ये याद रखिएगा। अब हम बात करते हैं Electrical Energy की। तो Electrical Energy is given as multiplication of electric power and time in hour. तो ये हमारे पास Electrical Energy का फॉर्मूला आ गया है। Electrical Energy का formula electric power into time. तो पावर का यूनिट हमारे पास होता है वॉट और टाइम का यहाँ पर होगा आर। ये बस ये एक ही ऐसा फॉर्मूला है जिसमें टाइम का यूनिट are लिया गया है, बाकी सब में सेकंड यूज़ किया गया है। तो ये एक चीज़ याद रखिएगा कि जब भी आप Electric Energy find करेंगे तो उसका आंसर हमेशा आर में होना चाहिए, ना कि मिनट और सेकंड में होना चाहिए। तो अब एक चीज़ याद रखिएगा, तो इसकी यूनिट हो गई हमारे पास, सिंपल सा यूनिट आपको पता चल गई होगी, यूनिट हो गई हमारे पास वॉट आर इंटू आर. लेकिन जो स्टैंडर्ड इसका यूनिट कंसिडर किया जाता है वो होता है kilo watt hour, kilo watt hour. तो किलो वाट आवर को ही हम क्या बोलते हैं, वन यूनिट बोलते हैं। जो हमारे पास, अ, घरों में मीटर लगा हुआ होता है, जब आपके बिजली का बिल आता है तो उसमें यूनिट लिखा हुआ होता है कि आपने कितने यूज़ किए हैं, 400 यूनिट, 600 यूनिट्स। तो यूनिट्स का मतलब है वन किलो वाट आवर से, one kilo watt hour is equal to one unit. To calculate consumed electric energy in unit, unit आ गया आपके पास जो आपके बिजली के बिलों में आता है। We use following relation, electrical energy consumed is equal to electric power in watt into time, यह हो गया आर में, अपॉन थाउजेंड। तो थाउजेंड का डिवाइड क्यों किया गया है, तो अगर हम वॉट में थाउजेंड का डिवाइड करते हैं तो हमारे पास जो आंसर आएगा वो आ जाएगा किलो वाट में। किस में आ जाएगा, किलो वाट में। तो आप सिंपल सा एक एग्जांपल ले सकते हैं कि हमारे पास जो एक कंडक्टर है वो टू आवर्स यूज़ किया जाता है, दो घंटे यूज़ किया जाता है। और जो इसकी पावर है, उसकी पावर है हमारे पास three hundred watt, three hundred watt. तो हमें फाइंड करना है कि इसमें कितना Electric Energy कंज्यूम्ड होगा या फिर कितना यूनिट बिल आएगा। तो हम यूज़ कर सकते हैं फार्मूला। तो फार्मूला के अनु अकॉर्डिंग हम क्या यूज़ करेंगे, पी का वैल्यू पुट कर देंगे थ्री हंड्रेड, टाइम यहाँ पर आर में होना चाहिए तो आर लिख दिया और अपॉन में क्या आ गया थाउजेंड। तो ज़ीरो ज़ीरो दो कैंसिल हो गए हैं, थ्री टू जस्ट six upon ten means point six, ठीक है, point six kilo watt hour, या हम लिख सकते हैं पॉइंट सिक्स यूनिट।